हेलो बच्चों, चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 5.2 का क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं क्या है। Subba Rao started work in 1995 at an annual salary of rupees 5000। Subba Rao जो है कहीं पे काम करना स्टार्ट करता है 1995 में और वो स्टार्टिंग सैलरी 5000 गेट करता है, प्राप्त करता है। And received an increment of rupees 200 each year, और हर साल उसकी सैलरी में 200 का इंक्रीमेंट होता रहता है। In which year did his income reach rupees 7000, तो कौन से साल उसकी इनकम जो है वो 7000 रुपीज हो जाएगी। स्टेटमेंट क्लियर होगी, चलिए देखते हैं कैसे करना है इसका सॉल्यूशन। सबसे पहले देखो उसकी स्टार्टिंग इनकम क्या है। स्टार्टिंग इनकम वो थी 5000, 5000 रुपीज। इंक्रीमेंट कितना है, इंक्रीमेंट is equal to है बच्चों 200 रुपीज। तो एपी जो बनेगी हमारी वो क्या बनेगी, देखो स्टार्टिंग में 5000 थी उसकी सैलरी, उससे अगले साल 1995 में 5000 थी, 1996 में कितनी हो जाएगी, 200 का इंक्रीमेंट होके 5200 हो जाएगी। फिर उससे अगले साल 5400 हो जाएगी। फिर इंक्रीज होती होती लास्ट में कितनी पहुंचनी है, 7000 रुपये पहुंचनी है। हमें बताना है ये कौन से साल में 7000 हो जाएगी। अब इस सीरीज के अंदर गिवन क्या क्या है वो देख लो बस। ए फर्स्ट टर्म क्या है हमारी 5000, कॉमन डिफरेंस कितना है 200 का है, और लास्ट वाली टर्म गिवन है तो ये क्या होती है हमारी बच्चों एनथ टर्म होती है। ए एन हमें दे रखा है 7000। अब डेटा हमारे पास है तो एनथ टर्म का फॉर्मूला क्या होता है, A N is equal to A plus N minus one into D. तो ए एन कितना है 7000 is equal to A की वैल्यू क्या है 5000 प्लस में N minus one into common difference कितना है 200 का। इस एन की वैल्यू निकालनी है कि किस एन की वैल्यू पे ये ए एन हमें 7000 मिलेगा। समझ में आ गया? क्वेश्चन के अंदर बस ये पकड़ना सीख लो क्या चीज दे रखी है और क्या फाइंड आउट करनी है, और कुछ भी नहीं होता क्वेश्चन में। अब यहां पे देखो 5000 को लिया है इस तरफ, तो 7000 minus 5000 is equal to N minus one into two hundred. 7000 में से 5000 गए तो हमारे कितने बच गया 2000 is equal to N minus one. अब यहाँ पे 200 मल्टीप्लाई में इस तरफ आएगा, डिवाइड में हो जाएगा बच्चों, टू जीरो से टू जीरो कट गई, टू टेन जा ट्वेंटी, तो ten is equal to N minus one, minus one इस तरफ आएगा, ten plus one is equal to N, तो एन इज इक्वल टू क्या आ गया इलेवेंथ ईयर।
जो भी इलेवेंथ ईयर आएगा हमारा उसमें जो सैलरी है वो 7000 उसको मिलेगी। अब ये इलेवेंथ ईयर कौन सा होगा, तो ईयर की अगर मैं बात करूं तो 2005 में हमें इलेवन ये 7000 रुपए मिलेंगे। ठीक है, ध्यान से देख लेना, जैसे 1995 में 5000 थे, 1996 में 5200 हो जाएंगे, ये 1997 में, फिर 1998 में, ऐसे देखोगे, और इलेवेंथ ईयर जो होगा हमारा 2005 होगा। ठीक है, वैसे तो आंसर हमें यही बताना था कि कौन से ईयर में इलेवेंथ ईयर हमारा क्या हो गया आंसर। समझ में आ गया क्वेश्चन? कोई दिक्कत हो स्क्रीनशॉट लेके व्हाट्सएप पे शेयर करके पूछ सकते हो, मैं आपकी जरूर हेल्प करूंगा। थोड़े टाइम लग सकता है रिप्लाई करने में, क्योंकि हर टाइम तो ऑनलाइन नहीं रहता मैं, तो जैसे ही ऑनलाइन आऊंगा रिप्लाई जरूर कर दूंगा। आप भी चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब करके रखिए आने वाली नोटिफिकेशन के लिए। Thank you students for watching your channel Nexa classes.